गरम पोस्ट को सब्सक्राइब करें और लेटेस अबडेट के लिए बेल का आइकन जरूर दबाएं बिहार के एक सीएम लालू यादो के बेटे तेजपरताप यादों ने रॉलिम फिल्ड की दमदार बाइक खरीदी है वैसे तो रॉलिम फिल्ड शुरू से ही युवाओं की पसंद रही है लेकिन लालू इस समय अस्पताल में भरती हैं ऐसे में तेजपरताप का महंगी बाइक खरीदना पूरे बिहार में चर्चा का विशय बना हुआ है बिहार के स्वास्त मंतरी रह चुके तेजपरताप यादों ने रॉलिम फिल्ड की कॉंटिनेंटल जीटी 535 कैफे रेसर बाइक खरीदी है मिली जानकारी के अनुसार इस बाइक की कीमत 2,11,000 रुपे है हाला कि इस साल के शुरू में ही कमपनी ने इसकी फेलोशिप को भारत में बन कर दिया था लेकिन तेजपरताप ने श्टॉक में बची बाइक को खरीदा है ये 530cc की 4-stroke सिलेंडर इंजन वाली बाइक है इसके इंजन की पावर 29.1 BHP और ये 44 NM का टॉर्क जिनरेट करती है इसने 5-speed manual gearbox है इसका single seat look दिखने में काफी अच्छा लगता है और इसे रॉयल इंफिल्ड की दमदार बाइक माना जाता है आपको बता दें कि ये पहली बार नहीं है जब तेजपरताप यादो ऐसी कुछ कारणामों से सुर्खियों में आए है तेजपरताप कभी जेलेवी बनाते हैं कभी शिव और कृष्ण का गेट अप में आ जाते हैं तब भी वो सोशल मीडिया पर काफिश है रहते हैं और अब भी वो सोशल मीडिया पर काफिश है हुए है जाहिर है कि तेजपरताप यादो अब जो है कि जीटी बाइक के साथ पूर रेस ट्रैक पर नजर आएंगे ऐसा माना जा रहा है आपको बता दे कि इससे पहले वो हरी द्वार में पूजा करते दिखाई दिये थे कभी काशी में भगवान भोलेनात की पूजा करते दिखाई देते हैं तो कभी बिल्डिंग पर चड़कर इस जोरत दिखाई देने वाले तेजपरताप अब रेसर बाइक के साथ सड़क पर रेस लगाएंगे